आप देख रहे हैं TNB अनुपम खेर की फिल्म दिकाश्वीर फाइस का जादू अभी बॉक्स आफिस पर दमदार तरीकी से चल रहा है इस फिल्म ने अपने रिलीज के पहले हफ्ते में ही दुनिया भर में 100 करोड उपे का आकरा पार कर लिया है हलाग कि भारतिय वॉक्स आफिस पर इस फिल्म को 100 करोड कमाने में 8 दिनों का समय लगा दिकाश्मीर फाइस की कमाई का बेवरा आपको हम देने जा रहे हैं कश्मीरी पंडितों के उपर हुए अत्याचार और उनके कश्मीर से पलान किस दर्द भरी कहाने वाले फिल्म को टेरेक्टर विवेक अगनी होतरी ने बनाया है फिल्म में अनुपमखेर, दर्शन कुमार, पलवी जोशी, मेतुन चक्रवरती और अने बड़िया अक्टर्स ने काम किया है दिकाश्मीर फाइल्स का बड़ा असर दर्शकों पर हो रहा है पिछले ही दिनों से फिल्म को देखने के लिए लोगों की भारी भीर थेटर्स में उमर रही है इसके शो हाउसपूल चल रहे है इस फिल्म का बड़ी कमाई करना शुरुआत में सभी के लिए चौकाने वाली बात थी लेकिन अब सभी इसके और उपर जाने के उम्मीद कर रहे है विवेक अगनी होतरी ने अपने फिल्म दिकश्मीर फायस को 15 करोड के छोटे बजट में बनाय था यह फिल्म 11 मार्च को सिनमा घरों में रिलीज हुई थी फिल्म ने पहले दिन 3 करोड 55 लाख रुपे का बिजनेस किया था इसके बाद दोस्ते दिन ये रकम डवल से उपर चली गई और फिल्म ने 8 करोड 50 लाख रुपे कमाए तीसरे दिन दिकश्मीर फिल्स ने बॉक्स ओफिस पर 15 करोड 10 लाख रुपे का कलेक्शन किया था चोते दिन 15.5.5 रुपे पांचवे दिन 18.5 रुपे चटे दिन 19.5 रुपे और सातवे दिन लगबद 18.5 रुपे बिजनेस इस फिल्म ने बॉक्स अफिस पर किया आट में दिन की बात करें तो अभी ट्रेड एनलिस्ट की तरफ से फाइनल रिपोर्ट सामने नहीं आई है लेकिन कयास लगाया जा रहा है कि होली के दिन दिकश्मीर फाल्स ने 90 करोर रुपे का कलेक्शन किया है अगर ऐसा है तो फिल्म ने 8 दिनों में 116 करोर रुपे के आकरे को पार कर लिया है माना ये भी जा रहा है कि दूसरे हफते में ये फिल्म 125 करोर रुपे से ज़्यादा की कमाई कर सकती है इसके लाबा अब दिकश्मीर फाल्स की स्क्रिंस में भी इजाफा हो गया है पहली दिन ये फिल्म 630 प्लस स्क्रिंस पर रिलीज होई थी अब दूसरे हफते में स्क्रिंस के नंबर बढ़कर 4000 हो गये है आगे स्क्रिंस के बढ़ने के भी उमेद की जा रही है फिल्म रोज अपनी कमाई से नए रेकॉर्स बना रही है और हर दर्शक के दिल में अपनी जगा बिक कायम कर रही है इसके लावा दिकश्मीर फाइस ने दूसरे फिल्मों की कमाई पर भी असर डाला है जो एक छोटी फिल्म के लिए बहुत बरी बात है आगे ये फिल्म क्या कमाल करती है ये देखना बहुत दिल्चस्प होगा खबरों पे फिलाल इतना ही डेश और दुनिया की ताज़ा अपडेट्स के लिए लॉग इन करें www.thenationalbulletin.in